नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल NEETESH PANDEY में।
नमस्कार साथियों, मैं romesh sir आपके अपने YouTube चैनल NEETESH PANDEY में आप सभी भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज आपकी सामाजिक विज्ञान की MAIRATHANCLASS दी गई है। इससे पहले जितनी भी मैराथन क्लासेस दी गई हैं उसमें से ज्यादातर क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, इसीलिए आप ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब जरूर करना। आप सभी देखकर वीडियो चले जाते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं। इसके पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी जाती है, वहां से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके एग्जाम में सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए होते हैं, फिर दिया होता है अति लघु और फिर लघु प्रश्न दिए होते हैं। जो अति लघु प्रश्न है ये आपको 25 शब्दों में करने रहते हैं और लघु आपको 75 शब्दों में करने रहते हैं। क्लियर? इससे ज्यादा आप करने का प्रयास नहीं करेंगे। 40 क्वेश्चन होते हैं जो 2 घंटे में आपको करने रहते हैं, इसलिए टाइम को ध्यान में रखते हुए आपको सारे क्वेश्चन करने रहेंगे। क्लियर? सबसे पहले पहला ऑप्शन देखेंगे, मनरेगा योजना कब लागू की गई थी? तो मनरेगा योजना पहला ऑप्शन क्या है? 2000 में, सन 2008 में, 2005 में और 2003 में। तो इसका सही आंसर क्या है? 2005 में मनरेगा योजना लागू की गई थी। क्लियर? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? काला सोना किसे कहा जाता है? काला सोना किसे कहा जाता है? तो काला सोना पहला ऑप्शन है जली हुई लकड़ी को, दूसरा है पेट्रोलियम को, तीसरा है लोहे को, चौथा है कोयला को। तो जली हुई लकड़ी काली दिखती बट ये काला सोना नहीं है। लोहा भी काला हो जाता है बट ये नहीं है। कोयला भी काला होता है, ये नहीं है। इसका सही आंसर क्या है? पेट्रोलियम। यहां पर मिस्टेक थोड़ी सी लिखने में हो गई है, लेकिन इसका सही आंसर क्या है? पेट्रोलियम। क्लियर? कोयला इसका सही आंसर नहीं है। आप खुद सोचिए कोयला कैसे काला सोना हो सकता है? पेट्रोलियम ही तो होगा काला सोना। क्लियर? ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, यहां पर थोड़ी सी मिस्टेक हुई, इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? उत्तर प्रदेश के दियासलाई का प्रमुख केंद्र। उत्तर प्रदेश में दियासलाई का प्रमुख केंद्र कौन सा है? मुरादाबाद, मिर्जापुर, सहारनपुर, बरेली। तो इसका सही आंसर क्या है? बरेली जो होता है वहां पर दियासलाई सबसे ज्यादा बनती है। क्लियर? याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? देशबंधु कहे जाते हैं। पहला ऑप्शन है चितरंजन दास, दूसरा है सुभाष चंद्र बोस, तीसरा है मदन मोहन मालवीय, चौथा है मोतीलाल नेहरू।
तो इसका सही आंसर क्या है? चितरंजन दास जी को क्या कहा जाता है? देशबंधु। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे लघु में भी आपको क्वेश्चन मिलेगा, अति लघु में भी क्वेश्चन मिलेगा, इसलिए ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप इंपॉर्टेंट मान लीजिए। पहला ऑप्शन है केशव चंद्र सेन, दूसरा है स्वामी विवेकानंद, तीसरा है राजा राम मोहन राय, चौथा है दयानंद सरस्वती। तो इसका सही आंसर क्या है? राजा राम मोहन राय जी ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्न में खरीफ की फसल है। तो खरीफ की फसल में पहला विकल्प क्या है? चना, दूसरा मूंग, सरसों, मटर। तो इसका सही आंसर क्या है? मूंग जो है खरीफ की फसल है। एक क्वेश्चन फसल से आपको जरूर मिलेगा। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चार कुला प्रमुख लोक नृत्य है। चार कुला कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? पहला ऑप्शन पूर्वांचल, देखिए मिस्टेक पर मत जाइएगा, पूर्वांचल थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है। दूसरा है अवध, तीसरा है ब्रजभूमि, चौथा है बुंदेलखंड। तो इसका सही आंसर क्या है? ब्रजभूमि। ब्रजभूमि जो है चारकुला यहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हमारे राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होता है? पहला ऑप्शन क्या है? दो अनुपात तीन। दूसरा ऑप्शन क्या है? तीन अनुपात दो। तीसरा क्या है? पांच अनुपात तीन। और चौथा क्या है? तीन अनुपात चार। तो इसमें सही आंसर क्या है? तीन अनुपात दो। हमेशा याद रखना तीन अनुपात दो राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई का अनुपात होता है। क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। काकोरी कांड में किसे फांसी नहीं दी गई थी? ध्यान रखिएगा, नहीं दी गई थी किसको फांसी? तो पहला ऑप्शन क्या है? राम प्रसाद बिस्मिल जी, इनको फांसी दी गई थी। अशफाक उल्ला खान जी, इनको भी दी गई थी। मन्मथ नाथ, इनको नहीं दी गई थी। राजेंद्र लोहड़ी, इनको भी दी गई थी। तो इसका सही आंसर क्या है? मन्मथ नाथ जी को फांसी नहीं दी गई थी। क्लियर। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश में निम्न परियोजनाओं में से कौन सी पेयजल परियोजना नहीं है? आपको क्वेश्चन में नहीं जरूर याद रखना है कि नहीं कहां पर लिखा है। नहीं अगर नहीं ध्यान दिया तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्लियर। तो पहली है लवकुश गंगा बैरेज बैराज परियोजना, दूसरा है ज्ञानपुर पंप नहर परियोजना, तीसरा है गोकुल बैराज परियोजना, चौथा है आगरा बैराज परियोजना। तो इसका सही आंसर क्या है? ज्ञानपुर। इसका सही आंसर क्या है? ज्ञानपुर पंप नहर परियोजना। ये परियोजना जो है पेयजल से रिलेटेड नहीं है। क्लियर। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वायुमंडल का भार सबसे ज्यादा किस मंडल पर होता है?
ओजोन मंडल पर बिल्कुल नहीं, आयन मंडल पर बिल्कुल नहीं, समताप मंडल पर बिल्कुल नहीं। तो होता कहाँ है? क्षोभ मंडल पर। क्षोभ मंडल पर सबसे ज्यादा इसका भार होता है। क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। चौरी चौरा कांड हुआ था, कहां पर हुआ था? कानपुर में नहीं, गोरखपुर में अभी पता नहीं, जौनपुर, लखनऊ। तो इसका सही आंसर क्या है? गोरखपुर में हुआ था। जो नहीं पता था वो पता हो गया। इसका चौरी चौरा कहां पर हुआ था? गोरखपुर में हुआ था। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कैगा परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र भारत के किस प्रदेश में स्थित है? जो कैगा परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र है भारत के किस प्रदेश में स्थित है? तो पहला विकल्प है कर्नाटक, दूसरा केरल, तीसरा गुजरात, चौथा तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर क्या है? कर्नाटक में। कहां पर है? कर्नाटक में पाया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नकदी फसल नहीं है? फिर बात आपकी आई नहीं है, इस पर ध्यान दीजिएगा। पहली है गन्ना, दूसरा गेहूं, चाय, कपास। तो इसका सही आंसर क्या होगा? गेहूं जो होती है वह नकदी फसल नहीं होती है। क्लियर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां से एक लघु में आपको देखने को मिलेगा या फिर आपको अति लघु में जरूर क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्लियर, इसलिए इसको आप याद रखिएगा, अभी आपको बताया जाएगा आगे। पहला ऑप्शन क्या है? 24 अक्टूबर 1945, 24 अगस्त 1945, 12 सितंबर 1944, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या है? 1945, बट 24 अक्टूबर 1945, याद रखेंगे 24 अक्टूबर 1945। क्लियर। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आ रही हो, समझ में आ रही हो, तो वीडियो को क्या कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब तो आप करते नहीं, चले जाते हैं, इसलिए कोशिश करिएगा सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं बार बार कहता हूँ, आप देख तो लेते हैं पर स्किप करके वीडियो निकल जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यहाँ पर सारी न्यूज़, कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो, कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो, सभी यहाँ पर आपको बताए जाएंगे। कोई भी आपकी समस्या हो आप तुरंत आपका रिप्लाई आएगा। ऐसी बात नहीं कि क्वेश्चन देखकर रिप्लाई नहीं दिया जाता, तुरंत आपकी समस्या का समाधान किया जाएगा। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना। क्लियर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अति लघु प्रश्न। मैंने शुरुआत में ही बताया था, जो अति लघु प्रश्न होते हैं उनको 25 वर्डों में करना, केवल 25 शब्दों में ही। क्लियर। तो पहला प्रश्न क्या है? नेहरू रिपोर्ट कब प्रस्तुत की गई थी? तो अगस्त 1928 को मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में बनी एक उपसमिति ने नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, की गई। कब? 1928 को अगस्त में। किसके देखरेख में? मोतीलाल नेहरू जी के देखरेख में एक बनी थी उपसमिति, उसी ने क्या किया? नेहरू रिपोर्ट को प्रस्तुत किया। क्लियर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ, किसके द्वारा की गई? इससे आपके दो से तीन क्वेश्चन बन जाएंगे, मैंने एक में ही समेट दिया है। क्लियर? तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई थी? न्यूयॉर्क में। किसके द्वारा की गई थी? एक रूसी महिला थी, हेलेन पेत्रोवना ब्लेवेस्की। ये देखिए, ये कलर चेंज हुआ, ये कलर नहीं चेंज हुआ। चलिए ठीक है, उससे आप ध्यान न दीजिए, आप पढ़िए। सन 1875 ईस्वी में, कब हुई थी? 1875 ईस्वी में। American colonel Henry Steel Olcott, कौन थे कर्नल? हेनरी स्टील अल्काट तथा एक रूसी महिला मैडम हेलेन पेत्रोवना ब्लेवस्की द्वारा न्यूयॉर्क में इस संस्था की स्थापना हुई थी। कहाँ हुई थी? न्यूयॉर्क में। अगर वही पूछ लेता कि भारत में, तो भारत में 1882 में मद्रास के आसपास, ओ सॉरी, मद्रास के पास, ना कि आस, अडयार नामक स्थान पर हुआ था। तो आपको यहां से तीन से चार क्वेश्चन मिलेंगे। कब हुई थी? सन 1875 में। कहा, किसने किया था? कर्नल हेनरी स्टील अल्काट जी ने और रूसी महिला हेलेन पेत्रोवना ब्लेवस्की द्वारा। कहां पर? न्यूयॉर्क में। क्लियर? भारत में कहां पर हुआ, कब हुआ? 1882 में। कहां पर हुआ? मद्रास में के अडयार में। क्लियर? अब याद रहेगा। इसका संस्था का मुख्यालय खोला गया था वहां पर। ठीक, फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विटीकल्चर क्या है? अंगूर की खेती। विटीकल्चर से तात्पर्य क्या है? अंगूर की खेती करना ही विटीकल्चर कहलाता है। यही अगर यहां पर आ जाता सेरीकल्चर क्या है, चलिए बताइए सेरीकल्चर क्या है? रेशम कीट। रेशम कीट का उत्पादन करना ही क्या कहलाता है? सेरीकल्चर कहलाता है। क्लियर? सभी को समझ में आ रहा? उत्तर प्रदेश के दो खनिज संपदा का उदाहरण कीजिए। सॉरी, उत्तर प्रदेश के दो खनिज संपदा का वर्णन करना है, केवल दो। ज्यादा आ रहा तो ज्यादा अपने दिमाग में रखिए, बाहर मत निकालिए। क्लियर? केवल दो करना है, 25 वर्ड्स में करना है। मैंने लेकिन थोड़ा सा ज्यादा बता दिया तो आप उस हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। क्लियर? पहला है चूना पत्थर। तो चूना पत्थर सबसे ज्यादा कहाँ होता है? मिर्जापुर जिले में विंध्याचल क्षेत्र में स्थित कजराहट तथा रोहतास स्थानों में उच्च श्रेणी का चूना पत्थर बड़े पैमाने पर उपलब्ध है। इसका उपयोग लिख दीजिएगा, सोडा ऐश, कैल्शियम साइनाइड आदि के निर्माण में किया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है, इसका उपयोग क्या है, उतना आपको लिखना है, इससे ज्यादा आपको नहीं लिखना है। क्लियर? सोना प्रदेश में यह कहाँ पर? शारदा और रामगंगा नदियों के रेत में मिलता है। इस यह एक बहुमूल्य धातु होती है। इसका उपयोग क्या होता है? औषधि को बनाने में, फोटोग्राफी में, आभूषण बनाने में किया जाता है। क्लियर? याद रहेगा।
फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, रोलेट एक्ट कब लागू हुआ? केवल आपको लिखना है कब लागू हुआ। Sir Sidney Rowlatt, Montagu Chelmsford, ये सारी चीजें जब पूछे तब लिखिएगा। अगर आपकी इच्छा है तो लिख सकते हैं कि सर सिडनी रोलेट की अध्यक्षता में हुआ, 1919 में हुआ। क्लियर, जो भी लिखना है आपको। उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां कौन सी हैं? वैसे उत्तर प्रदेश की चार जनजातियां, दो जनजातियां इस हिसाब से पूछा जाता है, तो आपको याद रखनी है चार कम से कम, थारू, खसवार, बुक्सा, माहीगिरी, चार ही है, तो ये चारों याद करना आपको। क्लियर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद में है? सभी को पता होगा, अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का अंत दिया गया है। क्लियर। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य होते हैं? तो टोटल अगर पूछ रहा तो 15 सदस्य होते हैं। अगर आपकी इच्छा है, मन कर रहा है तो आप लिख दीजिए 10 अस्थायी और 5 स्थायी होते हैं, नहीं तो 15 सदस्य लिख दीजिए, आपका आंसर सही माना जाएगा। आपको 2 नंबर तुरंत नहीं मिलेंगे, 1 नंबर मिलेगा, 1 नंबर का क्वेश्चन है ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ, ओ सॉरी, कब से कब तक चला? पहला गोलमेज सम्मेलन कब से कब तक चला? तो 12 नवंबर 1930 से जनवरी 1931 तक चला। क्लियर, याद रहेगा, 12 नवंबर 1930 से जनवरी 1931 तक चला था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पूना पैक्ट पर प्रकाश डालिए। चलिए प्रकाश डालते हैं। तो पूना पैक्ट में क्या हुआ, सितंबर 1932 में डॉक्टर अंबेडकर तथा हिंदू नेताओं के प्रयत्न से सवर्ण हिंदुओं तथा दलितों के मध्य एक समझौता किया गया, जिसे पूना एक्ट के नाम से जाना गया। इसमें समझेंगे क्या है कि 1932 में डॉक्टर अंबेडकर और हिंदू नेताओं के बीच में एक बैठक हुई, हिंदुओं को लेकर के और दलितों को लेकर के। वही क्या समझौता कहलाया, पूना पैक्ट कहलाया। क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, संयुक्त राष्ट्र संघ का न्यायालय कहां पर है? हेग नीदरलैंड में है, याद रखेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गुट निरपेक्षता का क्या अर्थ है? गुट निरपेक्षता क्या होती है, इस तरीके से पूछ सकते हैं, या पूछ सकते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के शब्दों में बताइए गुट निरपेक्षता का क्या अर्थ है। तो आप एक याद कर लीजिए, काम आपका हो जाएगा। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के शब्दों में गुट निरपेक्षता का अर्थ है सैनिक गुटों से अपने आप को अलग रखने का किसी देश द्वारा प्रयत्न करना। सैनिक का, जो सैनिक होते हैं उनको अपने गुटों से अपने आप को अलग रखते हैं, किसी देश के द्वारा प्रयत्न करना। कुछ समझ में आया कि सैनिक गुटों से अपने आप को अलग रखने का किसी देश के साथ प्रयत्न करना।
क्लियर? फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मिड डे मील कब लागू हुआ? 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को, सभी को याद होगा। उत्तर प्रदेश में खनिज नीति कब घोषित की गई? अट्ठानवे में, सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में, 29 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में लागू की गई। क्लियर? फिर लास्ट क्वेश्चन क्या है? सुलह कुल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? आगरा में। हिंदू मुस्लिम एकता के लिए बहुत ही फेमस ये महोत्सव है। कहाँ मनाया जाता है? हमारे आगरा में, जहाँ पर हमारा ताजमहल है। क्लियर? समझ में आया? अगर वीडियो समझ में आ रही हो तो क्या करना है? लाइक करना, शेयर करना है। जितने भी आपके दोस्त हैं सभी को शेयर करिए, उनके भी अच्छे नंबर आए, क्योंकि जो पिछली मैराथन दी गई थी उससे 20 से 25 नंबर आपके एग्जाम में देखने को मिले हैं। इस क्लास से भी आपके 20 से 25 नंबर 100% देखने को मिलेंगे। एग्जाम देने के बाद आपको पता चलेगा कि हाँ, सही सर कह रहे थे कि हाँ, इस क्लास से 20 से 25 नंबर आया है। क्लियर? तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब तो आप करते ही नहीं, देख कर निकल जाते हैं, तो शायद आप इतना कहने पर कर देंगे। थोड़ा सा सहयोग चाहिए, इससे ज़्यादा मैं आपसे कुछ नहीं कहूँगा। मैं जितनी मेहनत ज़्यादा कर रहा हूँ उतनी आप भी थोड़ा सा आप मेहनत करिए, सिर्फ सब्सक्राइब करिए, बस लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए। तीन चीज़ें मैं आपसे बोलता हूँ, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। इससे ज़्यादा मैं आपसे कुछ नहीं बोलता हूँ कि आप हमें पेमेंट करिए या कुछ करिए। क्लियर? अगर वीडियो आप सभी को पसंद आ रही हो तो ज़रूर करिएगा लाइक। चलिए बढ़ते हैं लघु प्रश्न पर, जो आपको मैंने बताया है 75 वर्ड्स में करने, इससे ज़्यादा करने की कोशिश मत करना, मैं चाहे जितना समझा दूं। देखिए जितना ज़्यादा मैं समझाऊंगा उतना ज़्यादा आपको याद तो रहेगा नहीं कि जितना मैंने समझा दिया, थोड़ा सा याद रहेगा, वो आपको लगभग 70 से 75 वर्ड जरूर याद रहेंगे। तो हमारे समझाने का मोटो ये होता है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझाया जाए, जिससे वहाँ पर थोड़ा याद रहे, तब भी आपका काम चल जाए। क्लियर? तो 31 नंबर क्वेश्चन है लघु प्रश्न में, 31 से 40 लघु प्रश्न होते हैं, 10 क्वेश्चन लगभग लघु होते हैं, सिर्फ दो-दो नंबर के होते हैं, तो इस, उस अकॉर्डिंग आपको 75 वर्ड्स में लिखने हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है? ब्रह्म समाज की स्थापना क्यों की गई, प्रमुख सिद्धांत लिखिए। तो ब्रह्म समाज की स्थापना क्यों की गई थी, इसके संस्थापक कौन थे, कब की गई थी, ये सारा चीज आपको याद रखना है। क्लियर? क्लियर? तो ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? सबसे पहले मैंने बताया था राजा राम मोहन राय जी ने किया था, नाम याद होगा आप सभी को। कब किया था? 20 अगस्त 1828 में, 20 अगस्त 1828 में किया था, सॉरी 28 में किया था। क्लियर? कहां पर किया था? कोलकाता में। कहां पर किया था? कोलकाता में। कुछ पॉइंट होते हैं उन्हें आप याद रखिए। राजा राम मोहन जी ने किया था 20 अगस्त 1828 में। कहां पर किया था? कोलकाता में। कहां पर किया था? कोलकाता में किया था। इतना याद हो गया।
इन्होंने क्यों किया था, बात आती क्यों किया था, तो इन्होंने देखा समाज में कई सारी प्रथाएं व्याप्त हैं, जैसे सती प्रथा, बाल विवाह प्रथा, बहु विवाह प्रथा, जाति प्रथा, पर्दा प्रथा, छुआछूत आदि कुरीतियां हमारे समाज में व्याप्त हैं। तो इन सभी कुरीतियों को दूर करने के लिए इसकी स्थापना की थी। जो भी धर्म से रिलेटेड था, अंधविश्वास, आडंबर, रूढ़, इन सभी का खंडन इन्होंने किया और ये जितनी भी कुरीतियां था, कुरीतियां थी उनको दूर करने का इन्होंने प्रयास किया। उसके लिए इन्होंने इस समाज का गठन किया। इन्होंने विधवा विवाह को प्रोत्साहित किया था, अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन किया था। कई सारी चीजें ध्यान रखनी है आपको। क्लियर आपको समझ में आया स्थापना क्यों हुई थी। अब बात करते हैं इनके सिद्धांत की। सिद्धांत इन, इन्होंने दिया था कि ईश्वर एक है और वह निराकार और सर्वव्यापी है। पांच पॉइंट आपको लिखने हैं छोटे छोटे। उसकी पूजा का अधिकार सभी को है, सच्चे हृदय से उसकी प्रार्थना करने से वह प्रसन्न होता है, इन्होंने बताया था। आत्मा अजर है, अमर है और शरीर नाशवान है। और बताया इन्होंने सिद्धांत में कि ईश्वर कर्मानुसार मनुष्य को फल देता है, मानव को अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहिए तभी उसे मोक्ष मिलता है। और क्या बताया उन्होंने, बताया कि उसकी आराधना के लिए मूर्ति पूजा, कर्मकांडों, बाह्य आडंबरों की आवश्यकता नहीं है। ईश्वर की पूजा करने के लिए ये सब आडंबरों की आवश्यकता नहीं है। उसकी पूजा सिर्फ हृदय से करनी चाहिए, सच्चे हृदय से उसकी प्रार्थना करनी चाहिए, तभी वह प्रसन्न होता है। तो पांच से छह पॉइंट आप लिख दीजिए। जो ब्रह्म समाज था वह प्रेम और सत्य में विश्वास करता था, जातिवाद और छुआछूत का विरोधी था। पांच पॉइंट हो गए, क्लियर। तो इसमें मेन मेन पॉइंट आपको क्या ध्यान रखना है कि 20 अगस्त 1828 में हुई थी, कोलकाता में हुई थी इसकी स्थापना। क्लियर। इन्होंने क्या किया, जो समाज में धर्म से रिलेटेड व्याप्त कुरीतियां थी उनको दूर करने का प्रयास किया, धार्मिक अंधविश्वास, रूढ़ियों, आडंबरों आदि का खंडन किया, सती प्रथा, बाल विवाह प्रथा, बहु विवाह प्रथा, जाति प्रथा, पर्दा प्रथा, छुआछूत, ये जितनी सारी कुरीतियां थी उनका विरोध किया और विधवा विवाह को प्रोत्साहित किया। अंग्रेजी शिक्षा का भी समर्थन किया इन्होंने। और एक चीज और, पाश्चात्य शिक्षा प्रणाली के आधार पर भारत का आधुनिकीकरण किया इन्होंने। प्रेस की स्वतंत्रता पर बल दिया, विचारों की अभिव्यक्ति पर बल दिया। कई सारी चीजें हैं, लिखने बैठ जाओगे तो बहुत सारा मैटर तैयार हो जाएगा, बट आपको 75 वर्ड्स में ही लिखना ही। उसके बाद आपको इनके सिद्धांत लिख देना है कि ईश्वर एक है, निराकार है, सर्वव्यापी है, अजर, आत्मा अजर है, अमर है, शरीर नाशवान है। ये सारी चीजें आप पांच पॉइंट आसानी से लिख सकते हो।
फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? जस्ट अभी हमने बताया था। इसके कार्य पर क्या करना है, प्रकाश डालना है। तो मैंने बताया था कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। कब हुई थी? 24 अक्टूबर, इसमें दिख नहीं रहा, 24 अक्टूबर 1945 को। क्लियर। अब बात करते हैं इसकी स्थापना से पहले थोड़ी बातें जान लेते हैं। 24 अक्टूबर 1945 को यह घोषणा पत्र प्रभावी रूप से चालू हो गया था। उससे पहले बनना स्टार्ट हुआ था 9 सितंबर 1944 से। 9 सितंबर 1944 से बनना स्टार्ट हुआ। अब ये संयुक्त राष्ट्र संघ है क्यों, क्या है, क्यों इसकी स्थापना हुई, क्या हुआ, ये सारा चीज जानना जरूरी है। देखिए, जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसके बाद विश्व में शांति के लिए, मतलब शांति निर्माण करने के लिए कि शांति अब विश्व में बनी रहे, उसके लिए इन्होंने एक राष्ट्र संघ का तैयार किया, राष्ट्र संघ बनाया। लेकिन जो राष्ट्र संघ का निर्माण किया यह इनके उद्देश्य को पूरा नहीं कर सका। इसीलिए विश्व में फिर से युद्ध ना हो। जब वह राष्ट्र संघ जो है लीग ऑफ नेशंस की स्थापना जो की गई थी, लेकिन यह जब उद्देश्य पूरा नहीं कर सका तो इसीलिए इन्होंने क्या किया, विश्व में दोबारा से कोई प्रकार का युद्ध ना हो, सभी राष्ट्र जो हैं अपने उद्देश्यों को पूरा कर पूरा कर सकें। बिल्कुल बिल्कुल हाँ, सभी राष्ट्र जो हैं अपने उद्देश्य को पूरा करें, आपस में मधुरता का भाव रखें, दया का भाव एक दूसरे के प्रति रखें, लड़ाई झगड़ा न करें। तो बस यही समझिए कि एक दूसरे से समझौते से काम चले सभी का। इसीलिए इस उद्देश्य को पूर्ति करने के लिए यूएनओ ने एक स्थापना की थी। यूएनओ की स्थापना की गई थी 9 सितंबर 1944 को। चार बड़े राष्ट्र बनाए गए थे, रूस, ग्रेट ब्रिटेन, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका। क्लियर, ये शुरुआत में इसका काम स्टार्ट हुआ था। फिर उसके बाद 25 अप्रैल 1945 को इसका एक, इसको एक मूर्त रूप देने का प्रयास किया गया। फिर धीरे धीरे 26 जून 1945 को इक्यावन राष्ट्र इसमें हस्ताक्षर किए। फिर 24 अक्टूबर 1945 को यह प्रभावी रूप से भारत, मतलब प्रभावी रूप से आया, भारत नहीं आया, प्रभावी रूप से ये आ गया। तो थोड़ी सी बात आपको समझनी, बाकी आपको लिखना है कि 1945 24 अक्टूबर को यह घोषणा पत्र प्रभावी रूप से आया, इसकी स्थापना हुई। इसके कार्य पर प्रकाश डालिए। कार्य क्या क्या है, इसका मेन कार्य क्या है देखेंगे। सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक एवं मानवीय क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को प्रोत्साहन करना, ये हुआ कार्य। और वह कुछ समय पश्चात इसके कार्यों में निरस्त्रीकरण और नई नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक अर्थव्यवस्था की स्थापना को भी शामिल किया गया। और कार्य हैं अंतर्राष्ट्रीय विवादों का शांतिपूर्वक समाधान करना, लड़ाई झगड़ा ना हो जिससे। और हैं एक है, याद नहीं आ रहा, हाँ, सामूहिक व्यवस्था द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना, आक्रामक प्रवृत्तियों को नियंत्रित करना, राष्ट्रों के आत्मनिर्माण की प्रक्रिया को तेज करना, उपनिवेशवादी प्रवृत्तियों को विघटित करना, ये कई सारे इसके कार्य हैं, आप पढ़ लीजिएगा, आपको पढ़ाया भी गया है अच्छी तरीके से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात आती है मौसम और जलवायु। मौसम और जलवायु में क्या डिफरेंस होता है? हाँ तो देखेंगे, मौसम और जलवायु में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो कुछ पॉइंट मैं आपको बता दे रहा हूं, आप लिख लीजिएगा। देखिए, एक तरफ आप डालिएगा मौसम और दूसरी तरफ डालिएगा जलवायु। मौसम क्या होता है, वेदर क्या होता है? किसी निश्चित स्थान पर दिए हुए समय की वायुमंडलीय दशा को क्या कहते हैं? मौसम कहते हैं। कोई निश्चित स्थान है, उस पर दिया गया समय वायुमंडलीय जो दशाएं होती हैं उसे क्या कहते हैं? मौसम कहते हैं। जलवायु क्या होता है? किसी स्थान की जलवायु की उस स्थान के लंबे लंबे समय के मौसम की दशाओं का औसत व्यवस्था, सॉरी व्यवस्था नहीं अवस्था है। एक बार ध्यान से सुनेंगे कि किसी स्थान की जलवायु उस स्थान के लंबे समय के मौसम की दशाओं की औसत अवस्था है। लंबे समय से वहां पर कैसा मौसम चल रहा है वो सारी उसकी अवस्थाएं जो हैं वो जलवायु कहलाती है। क्लियर? जो वायुमंडलीय दशाएं होती हैं वो मौसम होती हैं, और जो जो मौसम की दशाएं होती हैं जहां पर वो क्या कहलाती है? जलवायु कहलाती है। मौसम जो होता है समय समय पर स्थान स्थान पर बदलता रहता है। जलवायु जो होती है यह लगभग सेम रहती, स्थायी रहती कह सकते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या कह सकते हैं कि एक ही स्थान पर प्रातः का समय मौसम कुछ और होता है और दोपहर का कुछ और, शाम का कुछ और होता है। लेकिन जलवायु क्या होती है? एक ही प्रकार की रहती है। क्लियर? एक स्थान पर एक ही प्रकार की होगी। फिर और चौथा पॉइंट क्या है कि तापक्रम, वर्षा और हवाएं जित ये सब मिल करके मौसम का निर्माण करते हैं। क्लियर? जलवायु में क्या होता है? जलवायु तापमान, वर्षा आदि कारकों पर निर्भर करती है और उन तत्वों का वर्ष भर अध्ययन करके सामान्य दशा को निकाल लिया जाता है। जलवायु जो होती है वह तापमान और वर्षा पर डिपेंड करती है। क्लियर? और जो तापक्रम, वर्षा और हवाएं ये सब मिलकर के मौसम का निर्माण करती हैं और जलवायु जो होती है तापक्रम, तापमान और वर्षा पर डिपेंड करता है, उसी पर निर्भर करता है। क्लियर? तीन से चार पॉइंट आप आसानी से लिख दीजिएगा, इससे ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं। पर्यावरण प्रदूषण किसे कहते हैं या कितने प्रकार का होता है ये सब बताने की जरूरत नहीं, ये आप बहुत पढ़ चुके हैं कि पर्यावरण प्रदूषण क्या होता है, रेडियो कौन सा, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, रेडियोधर्मी प्रदूषण, कई सारे ऐसे प्रदूषण होते हैं जो आपको बताने की जरूरत नहीं है। क्लियर? फिर बात करेंगे काकोरी कांड, मतलब टिप्पणी आप पर आती, मैंने चार से पांच लिख दी, जिनमें से एक दो टिप्पणी आपके एग्जाम में जरूर पूछी जाएंगी। काकोरी कांड है, जलियांवाला बाग हत्याकांड है, चौरी चौरा है, पंचशील है। तो थोड़ी थोड़ी जानकारी मैं दिए दे रहा हूं। काकोरी कांड में क्या हुआ था आप याद रखेंगे, अगस्त 1925 हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का प्रमुख कार्य क्या था? काकोरी डकैती इसे बोलते थे।
9 अगस्त 1925 को इस एसोसिएशन के सदस्य ने सहारनपुर लखनऊ लाइन पर आठ डाउन रेलगाड़ी को काकोरी नामक गांव में रोककर रेल विभाग के खजाने को लूट लिया था। इस काकोरी नामक स्थान पर इन्होंने लूटा था। सहारनपुर लखनऊ लाइन पर जा रही थी ट्रेन, उसमें जो खजाना था उसे लूट लिया था। सरकार क्या हुई, इस घटना से बहुत ज़्यादा क्रोधित हुई। उसने भारी संख्या में क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर लिया और उन पर काकोरी षड्यंत्र का मुकदमा चलाया, जिसमें से हमारे राम प्रसाद बिस्मिल जी, अशफाक उल्ला खान जी, राजेंद्र लोहड़ी लाहड़ी जी और रोशन सिंह आदि सभी को क्या किया गया, आजीवन फांसी दे दी गई। आजीवन कारावास की सजा कुछ लोगों को दे, दे करके कहाँ भेज दिया जाता था, तब अंडमान निकोबार में भेज दिया जाता था। लेकिन चंद्रशेखर आजाद जी क्या हुए थे, फरार हो गए थे। क्लियर? थोड़ा सा आप लिख देंगे, ज़्यादा नहीं लिखेंगे, ज़्यादा लिखने की कोशिश मत करिएगा, नहीं आपका एग्जाम छूट जाएगा। क्लियर? तो इसमें थोड़ा सा आप लिखेंगे कि सहारनपुर लखनऊ लाइन पर जो रेलगाड़ी जा रही, लाइन रेलवे स्टेशन लाइन पर जा रही रेलगाड़ी पर काकोरी नामक स्थान पर वहाँ गांव में रोक कर रेल के विभाग के खजाने को लूट लिया था 9 अगस्त 1925 को। सरकार क्रोधित हो गई और अशफाक उल्ला खां और रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी और रोशन सिंह, इन सभी को फांसी दे दी गई और 17 से अधिक लंबी सजाएं सुनाई गई। कुछ लोगों को, 4 लोगों को आजीवन सजाएं सुना दी गई, अंडमान भेज दिया गया। क्लियर? फिर बात आती है जलियांवाला बाग हत्याकांड। जलियांवाला बाग हत्याकांड में क्या हुआ था, 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ उन्नीस को बहुत ही दुखद घटना हुई थी। एक भयानक हत्याकांड हुआ था। पंजाब के नेता डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी की वजह से, उनकी गिरफ्तारी के विरोध में क्या हुआ था, अमृतसर में जलियांवाला बाग है, वहां पर एक विशाल सभा का आयोजन हुआ था। सभा के मध्य में ही पंजाब का जो सैनिक कमांडर जनरल डायर था, वो सैनिक को लेकर के पूरे बाग को घेर लिया था। बिना किसी चेतावनी दिए उसने निहत्थी भीड़ पर गोली चलाना स्टार्ट कर दिया था। इससे कई लोग मारे गए, कई निर्दोष लोग मारे गए, हजारों लोग घायल हो गए। बस इतना आपको लिख देना, इससे ज़्यादा लिखने की कोशिश मत करिए। थोड़ा थोड़ा आप लिखिए, दो हेडिंग से ज़्यादा आप में नहीं पूछी जाती हैं। क्लियर? फिर बढ़ते हैं चौरी चौरा कांड और पंचशील सिद्धांत, ये आप सभी ने पढ़ा होगा, धीरे धीरे पढ़ लीजिएगा इसको आप, नई क्लास आपकी बहुत ही लंबी हो जाएगी। चौरी चौरा कांड क्या होता है, पंचशील सिद्धांत क्या होता है। फिर आगे बढ़ते हैं, नागरिक सुरक्षा संगठन क्या होता है। नागरिक सुरक्षा संगठन, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। नागरिक सुरक्षा संगठन, नागरिक अपनी सुरक्षा करने के लिए कोई ना कोई संगठन तैयार करती है। कुछ ना कुछ अपने माइंड में आया होगा कि यहाँ क्या होता है। तो इसमें क्या होता है, नागरिक बात ये आती है कि समय समय पर हमारे यहाँ आपदाएं आती हैं, उनका सामना करना पड़ता है, जिसके एक निराकरण के लिए उनकी सुरक्षा संगठन नाम ही दिया गया इसका। तो उनके निराकरण को ध्यान में रखते हुए कई नागरिक सुरक्षा संगठनों को बनाया गया। क्लियर, जिससे जन धन की हानि न हो। कृषि क्षेत्र है जहाँ पर मतलब कई सारी चीज़ें नुकसान हो जाती हैं, जनता के मनोबल को बनाए रखना, प्राकृतिक आपदाओं को राहत का कार्य करने के लिए, सभी का सहयोग करने के लिए, कृषि में जैसे जनधन की हानि हुई, कृषि नहीं हो पा रही है, इन सभी में सहयोग करने के लिए नागरिक सुरक्षा संगठन बनाया गया। इसका यही उद्देश्य था कि जो आपदाएं होती हैं उनके निराकरण के लिए एक संगठन तैयार किया जाए जो उनका निराकरण कर सके। सिंपल सा आप याद रखिएगा, ऐसा संगठन जो आपदाओं से निपटने के लिए, निराकरण करने के लिए सभी का सहयोग करता है, वही क्या होता है, नागरिक सुरक्षा संगठन कहलाता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जनसंख्या वृद्धि के कारणों पर प्रकाश डालिए। इसमें तो आप डाल ही लेंगे प्रकाश। वनों से हमें क्या क्या लाभ है, सभी को पता है। अठारह सौ सत्तावन स्वतंत्रता संग्राम क्यों असफल रही, सभी को पता है कि अठारह सौ सत्तावन संग्राम समय से पहले हो गई थी, किस लिए असफल रही थी, कोई एकता का भाव नहीं था। कई सारे ऐसे पॉइंट हैं जो आपको बताने की जरूरत हमें नहीं, आप अपने मन से लिख सकते हैं। फिर बात आती भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही थी जनहित योजनाएं। भारत सरकार कई सारी योजनाएं चलाती है, सभी को पता है कौन सारी। जैसे अभी जस्ट भारत सरकार ने स्टार्ट किया था प्रधानमंत्री जनधन योजना। क्लियर, कई सारी योजनाएं हैं, उनके बारे में थोड़ा थोड़ा आप लिख दीजिएगा। प्रधानमंत्री जनधन योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, जीवन ज्योति बीमा योजना, दो आपसे पूछी जाएंगी मैं, लेकिन कई सारी आप याद करके जाएंगे, उसके बारे में थोड़ा थोड़ा लिख देंगे। फिर मेक इन इंडिया प्रोग्राम याद होगा आपको, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, अटल पेंशन योजना, सांसद आदर्श ग्राम योजना, डिजिटलाइजेशन की योजना, ये कई सारी भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही हैं, उन्हें आप लिख देंगे, उनके बारे में थोड़ा थोड़ा आप पढ़ लेंगे, अच्छी तरीके से लिख लेंगे। ठीक, उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना। इससे पिछली मैराथन आपने देखा होगा तो आपका पेपर बहुत ही अच्छा हुआ होगा। इसमें भी मैं गारंटी लेता हूँ 20 से 25 नंबर आपके एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेंगे। इसकी पीडीएफ जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी जाती है, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर नहीं मिल रही है तो NEETESH PANDEY STUDY चैनल आप सर्च कीजिएगा यूट्यूब पर, वहाँ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। क्लियर। कोई भी कमेंट, कहीं भी कोई गलती आपको दिख रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, हमें बताइए कि सर ये गलती हो गई, यहाँ पर ये बहुविकल्पी गलत है, ये गलत है, वो ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं आपकी अगली क्लास के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, शुक्रिया।